डोंबी वली के खंबाल पाड़ा परिसर में नाला सफाई के दुरान नाले के मेन होल में फसने से तीन करमचार्यों की मौत हो गई वहीं दो पुलिस थाने के सीमा हद को लेकर लडाई के कारें गंटों बीच सड़क पर लाशे पड़ी रही माराश्च के जोंबी वली के पास थित खंबाल पाड़ा परिसर में पायल मार्बल के पास M.I.G.C. अंतरगरत आने वाली नाला सफाई का कारे किया जा रहा था नाला साफ करने के लिए देविदास पाजगे महादेव जोपे वचेंदरभान जोपे नामक तीन करमचारी वहां मौझूद थे उसमें एक करमचारी में होल के जरिये नाले में उत्रा प्रंतु वह उसी नाले में फस गया और उसका दम घुटने लगा यह देख उसके साथ के अन्ने दो करमचारी उसे बचाने के लिए नाले में उत्र गए प्रंतु वह लोग भी नाले में फस गए और इस नाले में फसने के कारण तीनों की दम घुटने से मौत हो गई तीनों के मृत शव को पोस्ट मार्चम के लिए अस्पताल भेज दिया गया है बताया जा रहा है कि करमचारी जिस नाले की साफ सफाई करने के लिए गए थे उसमें MIGC से निकलने वाला जहरीला पानी जाता है जिसे नाले में प्रान घातक वायू का निर्मान होता है और इसी के कारण दम घुटने से तीनों की मौत हो गई हैरत की बाद तो यह है कि पुलिस अपनी सीमा को लेकर आपस में ही प्रेशान थी घटना की जानकारी लगते ही मान पाड़ा पुलिस उक्त स्थल पर पहुंची प्रांतु उसने यह कहकर अपना पल्ला जाड़ लिया कि यह है उनकी हद में नहीं आता और वहां से चली गई प्रेशार ठिठक नगर पुलिस वहां पुलिस पहुंची पर उन्हों ने भी उक्त परिसर को अपनी सीमा के अंत्रगरत ना आने की बात कहकर पल्ला जाड़ लिया जिस कारण करंचार की लाश घंटों बीच सड़क पर पड़ी रही जिस कारण लोगों में नाराज की फैल इसके बारे में मुझे कुछ आइड़ा ने था क्योंकि मैं बहुत लेट पोचा ता हूंब उसके बारे में अबी मैं कुछ बोल नहीं सकता इसको कितने बच्चे थे क्या उनको दो लड़के और एक लड़की